हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel technical Guruji Amar में। आज हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिकल पावर के बारे में। इलेक्ट्रिकल पावर बेसिकली क्या होती है, इसकी यूनिट क्या होती है, इसके बेसिक फार्मूलेज क्या होते हैं, इसको हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमने कितनी एनर्जी कंज्यूम की है, जो हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी उसके लॉसेज किस तरह से होते हैं, इसके बारे में हम आज विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहले यही क्वेश्चन राइज होता है कि इलेक्ट्रिकल पावर आखिर है क्या। जैसे आपने हमारे जनरल रूटीन में कोई भी आइटम देखा हो जो इलेक्ट्रिकल हो, जैसे बल्ब है, बल्ब के ऊपर आपने देखा होगा जो पुराने बल्ब आते थे उन पर साठ वाट या 100 वाट, जो आजकल एलईडी बल्ब आते हैं उनमें 9 वाट, 7 वाट, 6 वाट इस तरह से लिखा होता है। आपने कोई फ्रिज देखा हो जिस पे 220 वोल्ट लिखा होता है, वो हमारी वोल्टेज होती है बेसिकली, लेकिन उस पर भी वाट लिखा होता है। ये वाट क्या होता है? ये हमारी इलेक्ट्रिकल पावर है। अर्थात कोई भी इलेक्ट्रिकल एप्लीकेशन, जैसे मान लीजिए हमारा बल्ब है जो घरों में हम रूटीन में यूज करते हैं, वो हमारा बल्ब इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी में। जैसे बल्ब से हमको मिलती है light plus heat, electric heater से मिलती है हमको केवल हीट। जो ये फॉर्म है इस दौरान कुछ एनर्जी का लॉस भी होता है। एनर्जी के लॉस के बाद ही हमको लाइट प्लस हीट मिलती है एक बल्ब से। ये हमारी इलेक्ट्रिकल पावर है, ठीक है। अब अगर हम देखें तो जैसे ये एक हमारा लोड रेजिस्टेंस है जिसमें हमने सप्लाई वोल्टेज दे रखी है सी, ठीक है। ये कोई लोड रेजिस्टेंस है हमारा, इसमें जो चार्ज क्यों फ्लो कर रहा है। अब अगर देखें तो इसमें हमारा लॉस कितना है। अब जैसे जैसे क्यों चार्ज फ्लो करेगा ये कुछ समय के लिए फ्लो होगा। जैसे बल्ब है, हम 10 मिनट के लिए ऑन करना है तो जो हमारा यहाँ पे लॉस होगा, बल्ब से जो हमें लाइट प्लस हीट मिलेगी वो 10 मिनट के लिए मिलेगी, ठीक है। तो जो लॉस होगा वो 10 मिनट के लिए होगा, तो इसको हम लिखेंगे Q V by T joule per second. जो ऊपर चार्ज और वोल्टेज है वो हमारी उसकी यूनिट है जूल और टाइम की सेकंड, ठीक है। अब इसको हम ट्रांसफॉर्म करके देखेंगे, अलग-अलग फॉर्मूले जिससे हमें मिलेंगे पावर के, उनके बारे में हम पढ़ेंगे कि वो कैसे काम कर रहे हैं। बेसिकली ये हमारा इलेक्ट्रिकल पावर का ही फॉर्मूला है।
इलेक्ट्रिक पावर। अब देखिए क्यू को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, I T, I T मतलब करंट फ्लो हो रहा है कुछ स्पेसिफिक टाइम के लिए, ठीक है। और यहाँ पे टी नीचे जो पर टाइम, ये है लॉस कि कितनी देर हम इस लोड को ऑन कर रहे हैं। तो I T into V by T, T से टी कट गया और हमारे पास यहाँ पे शेष रह गया वी आई और ये पावर, अर्थात जो हमारे पास पावर है वो वोल्टेज इनटू करंट का मल्टीप्लिकेशन है, वोल्टेज इनटू करंट। अगर हम यूनिट देखें तो वोल्टेज की वोल्ट और करंट की एम्पियर। तो जो हमारी इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट है वो है वोल्ट एम्पियर। अब यहाँ पे जो हमें ये वी आई मिला है इसको कन्वर्ट करते हैं वी आई को। जो हमारी वोल्टेज होती है ओम लॉ के अकॉर्डिंग वोल्टेज होती है हमारी V equal to I R as per Ohm law, ठीक है। ओम लॉ के अकॉर्डिंग हमारी वोल्टेज हो गई I R के इक्वल। इसमें अब हम वी की जगह I R put करेंगे तो हमारा निकल के आएगा I R into आई बराबर आई स्क्वेयर are. जो पहला फॉर्मूला हमारा पावर का ये निकल के आ गया, सेकंड ये निकल के आ गया। अब इसी के अकॉर्डिंग ओम लॉ के अकॉर्डिंग अगर हम आई की वैल्यू निकालना चाहें तो आई हो गया हमारा we by are. यहाँ पे आई की जगह हम रखेंगे we by are, तो ये आई स्केयर है तो we by are का भी हमारा होल स्केयर होगा इंटू are. तो हमारा फॉर्मूला ड्राइव होके आ गया V square by R square into R. R से एक ये पावर गई तो यहाँ पे बच गया वी स्क्वेयर बाई are. ये हमारा थर्ड फॉर्मूला आ गया। बिल्कुल एक फॉर्मूले से कि हमारा कितनी एनर्जी बल्ब कन्वर्ट कर रहा है हीट और लाइट में। इन तीन फॉर्मूलों को हम अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं कहीं पे भी कि हमारे को एग्जाम्पल क्या दिया है न्यूमेरिकल में, क्या हमें सोल्व करना है, क्या इक्विपमेंट यूज़ किया है, उसके अकॉर्डिंग। अब देखेंगे हम पावर की यूनिट कैसे निकालते हैं। पावर का बेसिक जो फॉर्मूला वो यही है सिंगल फेस का, और थ्री फेस का फार्मूला अलग होता है। जैसे हम थ्री फेस सर्किट के बारे में पढ़ेंगे उस टाइम उसको हम देखेंगे कि थ्री फेस फार्मूला क्या होता है, इन दोनों में अंतर क्या होता है।
तो जैसा कि हमने इसमें देखा, जो पावर होती है वो होती है V I, V for voltage, I for current, ठीक है, वी आई। वोल्टेज, वोल्टेज की यूनिट हो गई वोल्ट, आई करंट, करंट की यूनिट हो गई एम्पियर। तो जो पावर की यूनिट है वो हमारी होगी वोल्ट, एम्पियर और वाट। ये हमारी पावर की यूनिट ड्राइव हो गया ही है। अगर हम जो बैक कैलकुलेशन की हमने वो देखें और ये देखें तो ये हमारी पावर की यूनिट आई है। अब देखेंगे कि वाट है जो हमारी यूनिट वो बिल्कुल स्मॉलर यूनिट है। अगर इससे हम लार्जर यूनिट को देखें, क्योंकि जैसे जैसे हमारा लोड बढ़ेगा, अभी हमने साठ वाट के बल्ब का या सौ वाट के बल्ब का एग्जांपल लिया या एलईडी का एग्जांपल लिया, लेकिन जैसे हमारा वाट या पावर बढ़ेगी एप्लियंस की, उसके अकॉर्डिंग हम वाट भी ज़्यादा लेते हैं, पावर को ज़्यादा वाली को इस्तेमाल करते हैं यूनिट को, ताकि हमारी कैलकुलेशन इजी रहे। ठीक है, वाट अभी जैसे ये जो यूनिट निकल के आई ये हमारी एक वाट है। अगर हज़ार वाट की बात करें हम, हज़ार वाट हमारा इक्वल होता है एक किलो वाट के। ठीक है, एक हज़ार किलो वाट हमारा इक्वल होता है एक मेगावाट के। एक किलो वाट को हम लिखते हैं बेसिकली अगर वाट की फॉर्म में लेके जाएं, ये तो किलो वाट है। अगर इसको जैसे कैलकुलेशन हज़ार लिखेंगे, लेंथ ही कैलकुलेशन पड़ेगी, तो इसको हम लिख सकते हैं दस की तीन वाट। एक मेगावाट को लिख सकते हैं हम दस की छः वाट। ये जो ऊपर पावर लिखी गई है ये इनका बेसिक रूप से मतलब होता है कि अगर इनको हम तोड़ना चाहें तो जो पहली डिजिट होती है इस साइड से दाई वाली, यही का ये दाई, इसमें एक उठाया, तीन का मतलब है कि इसके आगे तीन जीरो वाट है ही हमारी यूनिट, तो ये हज़ार वाट इसके बराबर आ गया। दस की छः को देखें तो एक के आगे छः जीरो वाट, ये हमारा मेगावाट में आ जाएगा। अगर एक मेगावाट को हम इस फॉर्म में लिखें तो एक के आगे छः जीरो लगा के लिख सकते हैं। ये हमारा कन्वर्जेशन है। अभी ये हमारी बेसिक यूनिट कन्वर्ज हो गई, वाट को किलो वाट या मेगावाट में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इलेक्ट्रिक पावर क्या होती है उसके फॉर्मूले हमने देखे अभी, या इसकी यूनिट कैसे हम निकालेंगे वो देखा, यूनिट वाट होती है, वोल्ट एम्पियर होती है। यहाँ भी ध्यान रखने बात ये है कि जैसे बेसिकली जनरल रूटीन में हम जो पावर की यूनिट पढ़ते हैं वो वाट, किलोवाट, मेगावाट ही पढ़ते हैं। ऐसा ना हो एग्जाम में वाट, किलोवाट या मेगावाट आपके पास ऑप्शन ही नहीं हो और लास्ट ऑप्शन हो नन ऑफ the above, कि इनमें से कोई नहीं, और आपका क्वेश्चन गलत हो जाए। ध्यान रखना है पावर की सेकंड यूनिट होती है वोल्ट एम्पियर। पावर की दो यूनिट हैं वाट, वोल्ट एम्पियर। हम ज़्यादातर केवल वाट को यूज़ करते हैं, इसलिए हमें वोल्ट एम्पियर को भी अनदेखा नहीं करना है। इसको भी हमें अपनी बुक में नोट करना है कि पावर की दो यूनिट होती हैं, एक वाट एक वोल्ट एम्पियर। ठीक है, अब बेसिकली एक इनके साथ एक क्वेश्चन और एग्जाम में आता है कि हमारे पास दो आइटम हैं इलेक्ट्रिकल एप्लियंस, जिनकी पावर है एक की सौ वाट, सेकंड की साठ वाट। तो कौन सी एप्लियंस हमको ज़्यादा एनर्जी देगी, चाहे वो हीट की फॉर्म में हो या लाइट की फॉर्म में। तो आपको बता देता हूँ डायरेक्ट, इसमें जिसकी ज़्यादा, जितनी ज़्यादा वाट होगी उतनी ही ज़्यादा उसकी पावर होती है, उतनी ही ज़्यादा वो हमको हीट या लाइट एनर्जी देगी कन्वर्ट करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी को। ठीक है, जैसे अगर बोलें कि हम हमारे पास एक साठ वाट का बल्ब है, इसका मतलब है कि जो हमारा साठ वाट का बल्ब है वो साठ जूल पर सेकंड इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है हीट एनर्जी और लाइट एनर्जी में। सेकंड एग्जांपल लेते हैं हम कि हमारे पास हीटर की कोयल है एक हज़ार वाट की। इसका मतलब है कि जो हमारी हीटर की कोयल है वो एक हज़ार वाट इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में एक हज़ार जूल कन्वर्ट करती है। बिल्कुल जस्ट वही यूनिट, लेकिन वाट को हम जस्ट कन्वर्ट करेंगे जूल में, क्योंकि हीट एनर्जी जूल में यूनिट होती है। पावर हमारी इलेक्ट्रिकल पावर वाट में होती है और वोल्ट एम्पियर में होती है, इसलिए वोल्ट एम्पियर और वाट में हमको कन्फ्यूजन नहीं होना है कि हमारी यूनिट वाट होती है, वोल्ट एम्पियर दी गई है, ये दोनों एक ही चीज़ें हैं। ये इस कैलकुलेशन से आप देख सकते हो, इस फॉर्मूले से ये चीज़। ठीक है, ओके, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।